Press Conference as we speak on political developments in Rajasthan. और सरकार के अभी दो-तीन दिन पहले तक जो मंत्री थे, मंत्री मंडल के सदस्य, वो निरंतर साहस के साथ में सत्य को लोगों के सामने मीडिया के माध्यम से रखने का काम कर रहे थे, और जब उन्होंने विदान सभा के पटल पर खड़े हो करके, सरकार से, अशोगलोत सरकार के इस कालखंड में महिलाओं की सुरक्षा नहीं हो पाई है, ये विशय साहस के साथ में विदान सभा के पटल पर रखा, तब उनको जो है, मंत्री पद से बरखास्त कर दिया गया, आज श्री राजंदर गुढ़ा, विदान सभा में एक लाल डायरी लेकर के पहुंचे थे कल उन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से मीडिया के मित्रों के माध्यम से उदगाटित किया था कि मैं लाल डायरी लेकर के आऊंगा, और उस लाल डायरी के वहां पहुंचने पर सरकार की चूले हिल जाएंगे, सरकार धराशाय हो जाएगे, मित्रों लाल डायरी डायरी का रहे से आज पूरा राजस्तान जानना चाहता है और मैं आपके माध्यम से मन्नी अशुक गैलोट साब से पूछना चाहता हूँ कि वो लाल डाइरी क्या है और उस लाल डाइरी को लेकर के सरकार में और मन्नी ये मुख्याजी में इतनी घबराट क्यों है मैं आपको उसके नेपत्य में लेकर के जाना चाहता हूँ 2020 में जब कॉंग्रेस पार्टी में अंतरकल है चरम पर था पार्टी के कुछ विधायक PCC चीफ और Deputy Chief Minister के साथ में अपने आला कमान से मिलने के लिए यहां दिल्ली में आकर के दिल्ली के पास में कहीं आकर के डेरा लगा करके बैठे थे और उस समय में उसी कालखंड में उस समय के बीच में उसके आसपास मुझे exact date याद नहीं है सरकार के एक बहुत वरिष्ठ पदादिकारी कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता मंत्रिपद का दरजा पात व्यक्ती जो मानिये गैलोट साब के राजदार भी हैं और खासदार भी है उनके घर पर इंकम टैक्स ने रेड किया था और उस रेड में आख़बारों में ऐसा छपा था कि उस रेड में एक लाल रंग की डाइरी और कुछ आपत्ती जनक दस्तावेज उस समय रीकवर किये गए थे राजस्तान पुलिस की मिले भगत से उस समय राजदर गुड़ा जी जो विधायक थे और मानिये गैलोट साब के करपा पातर थे उन्होंने खुद कल कहा है कि मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी भूल है कि मैंने विश्वास किया वो अपने पचास सौ साथियों के साथ में जा करके वहां इंकम टेक्स के अधिकारियों से जबरन वो लाल रंग की डाइरी चीन करके लेकर आये थे और ऐसा क्वाना जाता है उन्होंने जैसा कहा है कि उस डाइरी में गैलोट साब के बहुत सारे राज जो हैं छिपे थे इस लाल डाइरी का रहस से क्या है इसको आप राजस्तान का प्रत्यक व्यक्ति जानना चाहता है और मुझे तो समझ नहीं आता कि एक लाल रंग की डाइरी जिसको लेकर के आज जब राजिंदर गुढ़ा जी वहाँ विदानसभा में पहुँचे थे तब जिस तरह से उनसे डाइरी को छीनने के लिए कॉंग्रेस के नेताओं में होड मची थे और जिस तरह से जबरन उनसे डाइरी प्चेन करके भाड़ने की कोशिश की गई कहीं ने कहीं डाल में कुछ लाल है कि नहीं काला जरूर है और जैसा उन्होंने कहा है आज उनके कहे के अनुरूप मैं राजस्तान के मान्य मुक्य मंत्री जी से प्रशन करना चाहता हूँ किमानी मुक्यमंत्री जी आप से राजस्तान की जनता ये जानना चाहते हैं राजस्तान के मद्दाता ये जानना चाहते हैं कि वो लडाल डायरी क्यों आपने राजंदर गुड़ा जी को बेज करके वहां से जबरन अधिकारियों से छीन करके मंगवाई थी राजस्तान के गरीब जनता के पैसे जो राजस्तान के गरीबों की भलाई के लिए बनाई गई योजनाओं में से लूटे गए थे उन पैसों से कहां कहां कौन कौन लोग उन पैसों का उपयोग कर रहे थे कौन उनके गुलचर्रे उड़ा रहे थे अपनी राजनितिक मैत्वा कांगशाओं की पूर्ति के लिए उपयोग कर रहे थे कब कहा और कैसे अपने राजनितिक आखाओं को खुश रखने के लिए उन पैसों से उपयोग किया जा रहा था, कहा कहा उनसे प्रॉपर्टीज बनाई जा रही थी जैसा राजंदर गुड़ा जी ने कहा है 500 करोड रुपे का हिसाब किताब उन डायरियों में लिखा हुआ था गरीब के पैसे से सरकार को बचाने के लिए जो पैसा इधर उधर किया गया उसके इंदराज उस डायरियों में थे क्रिकेट के आर्सी है के चुनाव के लिए किसको किस तरह से कितना पैसा कब दिया गया था उसके हिसाब किताब भी उस डायरियों में थे उसके अलावा भी अलग-अलग तरह का माफिया जो सरकार के संरक्षन में चल रहे उससे जो कमीशन की राशी आ रही थी उस कमीशन की राशी का हिसाब केताब भी उस डायरी में था इस लाल डायरी का रहसिनिष्चित रूप से राजस्तान की जनता आज जानना चाहती है और सरकार की बॉकलाट घबराट आज सपश्ट होती है और इस बात पर मुहर लगती है कि क्यों कर राज़ंदर गुडा जी की बयान बाजियों को इतने साल तक इतने महीनों तक बरदाश्ट किया जा रहा था आज राज़स्तान की जनता के समझ में यह आ रहा है करके भी उन्होंने प्रशन खड़ा किया है कि उस समय में क्यों करके वरतमान के मुक्यमंत्री जा कर तो अके यूनियन मिनिस्टर काजेंदर शेखावट तो वर दे regarding and talking about a controversy we've seen play out right now in Rajasthan regarding Rajendra Guda, the former Congress Cabinet Minister in the state of Rajasthan till Friday, he was sacked on Friday after comments he made about the safety of women in the state. Now that's all that we have for you on the show. Thank you for watching updates and news continues on CNN News 18 through the day.